Hello friends, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर और आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मात्र दो से तीन चीज़ों से बनने वाला एकदम नया और बहुत ही ज़्यादा हेल्दी नाश्ता। इस नाश्ते को हम बनाएंगे विदाउट ऑयल और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने के साथ साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी होगा। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लें। साथ में जो घंटी आती है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें ताकि हमारे चैनल पर जब भी नई वीडियो आए उसकी नोटिफिकेशन यानी कि मैसेज आपको मिल सके और आप फटाफट से वीडियो को वॉच कर सकें। तो चलिए फ्रेंड, बिना किसी देरी के फटाफट से इस चटपटे से नाश्ते को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, इस नाश्ते को बनाने के लिए यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे एक कप जितनी सूजी। तो सूजी आप मोटी या महीन कोई भी दाने की इस्तेमाल कर सकते हैं, जो भी आपके घर में ईजिली अवेलेबल हो। तो सबसे पहले अपनी सूजी को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसके बाद अब अपनी सूजी में हम डालेंगे एक चौथाई कप जितनी दही। तो मेक श्योर कीजिएगा कि फ्रेश दही का इस्तेमाल करें। दही डालने के बाद अब सेम कप से हम आधा कप इसमें पानी डालेंगे। तो पानी आपको अपनी सूजी के अकॉर्डिंग ही डालना है, जितना आपकी सूजी पानी ऑब्जॉर्ब करे उतना ही पानी डालना है। तो देखिए यहाँ पर हमने आधा कप जितना पानी डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब अपनी सूजी को मिक्स करने के बाद हम इसे एक से दो मिनट के लिए फूलने के लिए छोड़ देंगे। जब तक कि हमारी सूजी फूल रही है तब तक कि अपनी हम दूसरी तैयारी कर लेंगे। तो फ्रेंड, अब अपने नाश्ते के लिए हम चटनी तैयार करेंगे। इसके लिए एक पैन में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच जितना तेल और तेल को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच जितनी उड़द दाल। तो यहाँ पर हम कच्ची उड़द दाल का इस्तेमाल करेंगे, भीगी उड़द दाल का नहीं। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जितनी महीन वाली राई और एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। चार से पाँच हम इसमें ऐड करेंगे करी लीव्स। थोड़े से हम इसमें ऐड करेंगे अदरक के टुकड़े। अगर आपको अदरक नहीं पसंद है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे चार से पाँच हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा रफली चॉप किया हुआ अनियन डाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से हमने इसे दो भाग में डिवाइड किया है। तो इसके बाद इस तरह से हम आधा आधा कटा हुआ टमाटर इसमें ऐड करेंगे, तकरीबन तीन से चार टमाटर को आपको जितनी आपको चटनी बनानी है उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर मैंने तीन टमाटरों को इस तरह से पीछे की साइड में रख दिया, यानी कटे वाली साइड में रख दिया है और इसके ऊपर हम थोड़ा सा नमक डालकर अब इसे हम पकने देंगे। तो जब तक हमारे टमाटर अच्छे से गल नहीं जाते और हमारी प्याज कुक नहीं हो जाती तब तक कि आपको इसे कवर करके पकाना है। तो यहाँ पर हमने इसमें थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स ऐड कर दी है एक्स्ट्रा स्पाइसनेस के लिए। तो अब इसे हम ढक्कन से लगाकर कवर कर देंगे और इसे अब हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से कुक होने देंगे। तो चलिए फ्रेंड, इसे अब हम कुक होने देते हैं। तो फ्रेंड, अब अपने नाश्ते को बनाने के लिए हम यहाँ पर स्टीमर सेट कर लेंगे। तो यहाँ पर हमने स्टीमर में पानी को बॉयल होने के लिए रख दिया है। तो इसे अब हम कवर कर लेंगे ताकि हमारे पानी में अच्छे से स्टीम बनने लगे। तो इसे अब हम साइड में रख देते हैं और अब अपनी टमाटरों को हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमारे टमाटर काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो जब ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाते हैं आप देखेंगे इसका ऊपर का जो छिलका है वो खुद ब खुद उतर जाता है सॉफ्ट होने की वजह से। तो अब इसके छिलके को हम निकाल लेंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो जैसे ही सारी चीज़ें अच्छे से ठंडी हो जाएगी हम इस तरह से एक छोटा सा मिक्सिंग जार ले लेंगे और अपनी सारी चीज़ों को हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे। तो मेक श्योर कीजिएगा कि ये जो मिश्रण है वो एकदम अच्छे से ठंडा हो जाना चाहिए, तभी आपको इसे पीसना है। इसके बाद अब इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी इमली, इससे हमारी चटनी बहुत ज़्यादा चटपटी बनती है।
इसके बाद आपको इसे अच्छे से पीस लेना है। अगर आपको लगे कि इसमें थोड़ी सी पानी की रिक्वायरमेंट है तो आप उसमें डालकर अच्छे से पीस सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने चटनी को तैयार कर लिया है। तो कुछ इस तरह की थिक और क्रीमी हमारी ये चटनी बनकर रेडी हो चुकी है। तो अब इसे हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे और अब अपनी चटनी के लिए तड़का तैयार कर लेंगे ताकि हमारी चटनी और भी ज़्यादा टेस्टी लगे। तो तड़का बनाने के लिए हम एक तड़का पैन में थोड़ा सा तेल गरम करेंगे। उसके बाद हम इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च और थोड़े से कड़ी पत्ते इसमें ऐड करेंगे। इसे हम अच्छे से कुक कर लेंगे। जैसे ये सारी चीज़ें अच्छे से चटकने लगेंगी, हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच जितनी महीन वाली राई और एक चौथाई चम्मच जितना साबुत जीरा। इन दोनों ही चीज़ों को डालकर हम इसे अच्छे से चटकने देंगे और जब ये अच्छे से चटक जाएगा तो आप फटाफट से अपनी चटनी में इसे डाल देंगे। तो यहाँ पर हमारी चटनी बनकर रेडी हो चुकी है। तो अब फटाफट से चलते हैं अपने बैटर को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा बैटर काफ़ी अच्छे से फूल गया और आप देख सकते हैं ये फूलने के बाद और भी ज़्यादा थिक हो चुका है। तो इसकी कंसिस्टेंसी को मेंटेन करने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई कप जितना पानी और इसे डालकर हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर इसकी जो कंसिस्टेंसी होगी वो कुछ इस तरह की होगी, बहुत ज़्यादा गाढ़ी भी नहीं और बहुत ज़्यादा पतली भी नहीं। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी वेजीज। तो सबसे पहले हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च आप अपने स्पाइस के अकॉर्डिंग ही डालिएगा। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे एक बारीक कटा हुआ प्याज। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप प्याज को स्किप कर सकते हैं। इसके साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे बारीक कटी हुई गाजर। तो यहाँ पे मैंने एक गाजर को इस तरह से बारीक चॉप कर लिया है। आप चाहें तो इसमें अपनी मनपसंद सारी सब्जियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सब्जियों को डालने के बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे सबसे लास्ट में थोड़ी सी फ्रेश बारीक कटी हुई हरी धनिया। तो हरी धनिया की क्वांटिटी आपको थोड़ी सी ज़्यादा डालनी है, इससे हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। तो देखिए सब्जियों को अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको इसे रेस्ट पे छोड़ना है ताकि सब्जियाँ का जो रस है वो अच्छे से सूजी में आ जाए और हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगे। तो इसे अब हम दो मिनट के लिए छोड़ देंगे, तब तक कि अपनी हम दूसरी तैयारी कर लेंगे। तो अब इस बैटर को हम साइड में रख लेंगे और अपने नाश्ते को स्टीम करने के लिए इस तरह से दो बोल ले लेंगे और इसे हम ऑयल से अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। इससे हमारा जो नाश्ता है वो कटोरियों पर बिल्कुल भी चिपकेगा नहीं जब हम इसे स्टीम करेंगे। तो इस तरह से आप किसी भी कटोरी का इस्तेमाल कर सकते हैं जो भी आपके घर में हो। तो देखिए यहाँ पर हमने कटोरियों को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर लिया है। तो अब फटाफट से अपने बैटर में हम थोड़ा सा नमक डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और आप चाहें तो यहाँ पर काले नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इसमें थोड़ा सा और स्पाइस भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन हमने इसे simple रखा है ताकि ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी लगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने कटोरियों को ऊपर तक अच्छे से बैटर को फिल नहीं किया है, बस एक से दो चम्मच के करीब बैटर को डाला है। बहुत ज़्यादा आपको इसे फिल नहीं करना है, इससे हमारा नाश्ता ऊपर तक अच्छे से कुक नहीं होता है। तो इस तरह से आपको थोड़ी सी कटोरियों को खाली रखना है। तो यहाँ पर देखिए हमने इसे अच्छे से सेट कर लिया है। तो अब फटाफट से हमें इसे स्टीमर में डाल देना है। तो स्टीमर में काफ़ी अच्छे से बॉयल आने लगा है। तो अब फटाफट से हम इसे स्टीमर में डाल देंगे और इसे हम तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से स्टीम होने देंगे। 10 से 15 मिनट में हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही अच्छे से स्टीम हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड इसे हम कवर कर देते हैं और इसे हम स्टीम होने देते हैं। तो फ्रेंड दस मिनट से ज़्यादा हो चुके हैं तो अब अपने नाश्ते को हम चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं हमारा नाश्ता काफ़ी अच्छे से स्टीम हो चुका है। स्टीम होने के बाद आप देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो गया है और आप इस तरह से टूथपिक डालकर इसमें देख सकते हैं। अगर आपके टूथपिक में ये बैटर चिपक रहा है इसका मतलब है कि आपका जो नाश्ता है वो कच्चा है। अगर नहीं चिपक रहा है तो ये बहुत ही अच्छा साइन है कि आपका नाश्ता अच्छे से कुक हो चुका है।
तो अब इसे हम हल्का सा ठंडा होने देंगे। जब ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा तब आपको इसे डिमोल्ड करना है, वरना ये पील से ब्रेक हो जाएगा। अगर आप इसे गर्मा गर्म इंजॉय करना चाहते हैं तो आप इस तरह से कटोरी के अंदर से ही इसे गर्मा गर्म इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही नई मज़ेदार रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye and take care and thanks for watching.